ये खीर मैंने कोकर में बनाया है और ये 15 मिनट में बनके बिलकुल तयार हो गया है बनाने में इसको बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता लेकिन खाने में इसका टेस्ट बिलकुल रबडी की तरह लगता है तो एक लीटर दोट से मैंने खीर बनाया है चलिए मैं आपको बना के दिखाती हूँ तो मैंने एक चम्मच घी डाला है देशी घी कुकर को गरम करके और एक मुठी चावल मैंने 15 मिनट पहले भीगो दिया था इसका पानी निकाल देंगे और इसी चावल में से एक चम्मच चावल में अलग से ले लूँगी और उसमें 5 काजू डालके भीगो दूँगी इसको बाद में हम बिलकुल इसका पेस्ट बना लेंगे जब घी करम हो जाए तो इसमें ये भीगा हुआ चावल डाल देंगे और इसको 3-4 मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे बहुत ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना है बस इसको घी में अच्छा सा इसको कोट कर लेना है यकीन मानिए बहुत ही अच्छा इस तरीके से अब खीर बनाईएगा बहुत ही अच्छा कीर बन के तयार होगा तो इसी समय में इसमें एक चुट की केसर डाल रही हूँ और इसको क्रश करके डाल रही हूँ तो केसर इसी समय डालने से ये होगा कि ये दूद में बहुत अच्छा कलर आ जाता है क्योंकि ये इसमें उबल जाएगा और मैंने इसको crush करके डाला है और इसको भी इसके साथ ही में भून लूँगी तो अब इसको भूनते हुए 3-4 मिनट हो गया है और इसका color भी change हो गया है जो पहले हमने चावल लिया था वो बिल्कुल white था बिल्कुल ऐसा और आप चावल का color देख रहे हैं कि change हो गया है तो इससे जादा नहीं भूनेंगे तो इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप भरके दोथ, measurement का पूरा ध्यान रखें और इसी कप से नापके में पौना कप पानी डाल रही हूँ धक्कन नहीं लगाएंगे और इसी समय इसमें मैं डालूंगी 3-4 इलाइची जिसको कि मैंने बीच से तोड़के और इसको कूट लिया है तो दूद में ही इलाइची को डालने से क्या होता है कि दूद में बहुत ही अच्छा इलाइची का flavor आ जाता है और जैसी CT लगेगी ना छिलके के साथ ही हम इसमें डालेंगे जैसी CT आई ये तो आप देखेंगे कि इसकी जो खुसबू है इतनी अच्छी आती है तो अब एक उबाल आ गया है और इसको मैं बंद कर दूँगी और बंद करके 2 CT केवल high flame पे लगाएंगे 2 CT से जादा नहीं लगाएंगे और गैस को बंद कर देंगे CT आने के बाद भी मैं दिखाऊंगी कि बिलकुल भी CT से दूद बाहर नहीं आएगा और ये जो काजू और चावल है इसका हम बिलकुल पेस्ट बना लेंगे तो ये दूसरी CT आ गई है और आप देख सकते हैं कि एक बूंद भी दूद बाहर नहीं आया है और मैं धक्कन को भी खोल के दिखाऊंगी धक्कन में भी एक बूंद दूद नहीं लगा है तो जब कूकर ठंडा हो जाएगा तब आप इसे खोले तो कूकर ठंडा हो गया है और अब मैं इसको खोल रही हूँ चावल बहुत अच्छे से पक गया है तो इसको पल्टे से ऐसे खुरूचते हुए और हलका सा इसको हम मसल देंगे केसर भी बहुत अच्छे से इसमें कलर आ गया है केसर का तो इसको बहुत अच्छे से ऐसे हम मसल देंगे और इसमें फूल क्रीम में एक लीटर दूट डाल रही हूँ इस दूट को मैंने पहले बॉयल कर लिया था और इसको मिक्स कर देंगे और इसको चलाते हुए बीच बीच में हम कूकर के साइड में पल्टे से दबा दबा के हलका हलका चावल को घोटते भी रहेंगे तो जब इसमें एक उबाल आएगा तो जो हमने काजू और चावल का पेस्ट बनाये था वो चावल हम तब डालेंगे जब इसमें एक उबाल आ जाएगा तो देखे एक उबाल आ गया है और अब इसमें में ये पेस्ट डाल दूँगे पर एक बात का ध्यान रखी कि जैसी इस पेस्ट को डालेंगे देखे ये ढखकन में दिखा रहे हूं सीटी लगने के बाद धकन में बिल्कुल भी दूद नहीं लगा है तो अब इस दूद को मैं डाल दूँगी और दूद को डालते ही ध्यान रखेंगे कि ये पेश्ट को डालते ही कि इसको continue चलाते रही है अगर इसको छोड़ेंगे तो इसमें काजू था तो वो काजू नीचे चिपकने लगेगा तो इसको जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए इसको चलाते रही है और बीच-बीच में भी इसको चलाते रही है बहुत दिर तक इसको ऐसे नहीं छोड़े अब इस खीर को पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा जैसी इस पेस्ट को डाला है अपने ये खीर बिल्कुल गाड़ी होने लगती है और इसमें मैं थोड़ा सा ड्राइफरूट डाली हूँ जिसमें की काजू, बदाम, किस्मिस है देखे एक उबाल आते ही खीर कितनी जल्दी गाड़ी हो गई और चावल तो पहले से ही पका हुआ है तो अब इसमें मैं चीनी डाल दूँगी, तो ये एक कटोरी मैंने चीनी लिया था मीठा आप अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग कर सकते हैं मैंने दो चमज चीनी बचा लिया है तो चीनी को इसमें डालके इसको अच्छे से घुलने तक पकाएंगे अगर जब चीनी घुल जा रहा है तो आपका खीर बिल्कुल रेडी है आप बंद भी कर सकते हैं इसका कलर और इसका थीकनेस देखे कितना अच्छा आया है अभी ठंडा होने पे इसका कलर और भी अच्छा आएगा और ये और भी घाड़ा हो जाएगा तो एक लीटर दूद से देखे कितना जल्दी 15 मिनट में कोकर में रबडी की तरह खीर बनके तयार हुआ है तो ये दो चमर चीनी में एक फ्राइ पैन में डाल रही हूँ और इसको मैं कैरमलाइज कर लूँगी तो ये जैसी उपर जाग बनने लगे गैस को बन करके और इसको तुरती हम दूद में डाल देंगे तो ये जो चीनी का सॉस बनके तयार होता है इससे इतना बढ़िया इसमें कलर आता है डेस्ट आता है और इसको लो फ्लेम पे ही खीर को रखेंगे हम और ये जो सॉस हमने डाला है चीनी का इसको बहुत अच्छे से इसमें हम खोल लेंगे और इसको डालने के बाद केवल एक मिनट तक हम इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे एक मिनट से जादा ने इस चीनी को इस तरीके से डालने से ये खीर बहुत ही बिल्कुल गुलावी रबडी की तरह बनके तयार हो जाता है और आप अगर इसको एक घंटे फ्रीज में रखते हैं तो फिर इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग हो जाता है तो ये खीर बिल्कुल रेडी है और मैं अब गैस को बंद कर दूँगी और पंद्रह मिनट के लिए मैं इसमें ढखकन लगा दूँगी कुकर को बंद नहीं करना है बस इसको ढखके पंद्रह मिनट के लिए रख देना है और पंद्रह मिनट बाद जब ये खीर ठंडा हो गया है तो देखें मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ इस खीर देखे कितना बढ़िया ये खीर गाड़ा हो गया है और इसका कलर आप देख सकते हैं बिल्कुल रबडी की तरह इसका कलर आया है तो एक बार आप इस तरीके से खीर जरूर बनाईए